दोस्तो आज की वीडियो में आपको PVC पैनल का पूरा इंस्टॉलेशन प्रोसेस दिखाएंगे, कैसे एक प्रॉपर तरीकी से आप PVC पैनल को किसी भी दिवार पर लगा सकते हैं, उसको लगाने के लिए कौन कौन सी एसेसरीज की जरूरत पड़ती है और इसको लगावाने का खरचा कितना आता है, तो चलिए वीडियो को स्थू करते हैं, उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, तो सब्सक्राइब करके बेल नोटीप किसम को आउन कर लिए, अब पैनल लगाने के लिए सबसे पहले में दिवार पर नीची की साइड और उपर की साइड है, वो स्लोप है, इसकी वज़ा से इसको हमें सीधा करना होगा, चलिए इसको सीधा करते हैं, उसके बाद हम इसको लगाएंगे, जब भी आप पैनल लगाना स्टार्ड करें, तो सबसे पहला पैनल जो है, वो बिल्कुल सीधा लगाएं, नहीं तो आगे चलके आपको सारे पैनल्स में बहुत ज़्यादा दिक्कत आने माला है, दोस्तो इस लेजर के जरी आप देख सकते हैं, हमारा पैनल अभी बिल्कुल सीधा लग चुका है, जो ग्रीन बीम निकल रहे है लाइट की, वो बिल्कुल पैनल के सीधे पे है, तो इससे पता चलता है कि हमारा पैनल सीधा है, अब हम यहाँ पर 4 mm की कीली जो आती है, उसक अब आप देखिए, और इससे हम पैनल कोट दिवाल पर लगाएंगे। कि अच्छी लगाँ पैनल के सकता चाहँ आप, आप अब आप पाइट करो थाहाँ है, यहाँ का मिर्याँ आप आप है, आप अब हैंगे। अभी पहला पैनल हमारा दिवाल में फिक्स हो चुका है, अगले पैनल को हम अपने साइच के कॉर्डिंग कटिंग करेंगे, उसके बाद हम पैनल में लगाएंगे, पैनल के अंदर गुरूप बना हुआ होता है, जिसके अंदर हम पैनल को डालते हैं, और जो भी वहां पर कील कीली वाला पार्ट है, वो इसके अंदर छिप जाता है, देखिए, पैनल में यहां पर गुरूप बना हुआ है, दोस्तों, वाइट और गोल्डन कलर का जो पार्ट आप देख रहे हैं, यहां पर गुरूप है, इस गुरूप के अंदर हम यह पीछे वाला पार्ट पैनल का चानी मिल्ग है, झालो थोड बता है, ए यह माच कारह है, यहां अघ्ल, के दो पार्ट है इस लुट कारे सकर एचिए. इसb constituत एव में है, यहां दो हैं वोल्गने कीलोड़ के प Secondly, की अईक्षए कि अगर आप इस पैनल को ध्यान से देखें गे तो यह जो रिफ्लेक्टेट है अगर आप दूसरी साइड जाते हैं तो कुछ दूसरी टाइप कर दिखेंगे धो और वहां से दूसरी साइभ जाएंगे तो दूसरी मुव़ एिंग समों आपके यस दिया। यहां पर आप देखेंगे बीच में पिलर आ चुका है यहां पर हम बिना किसी बीडिंग का यूज किये हुए तुरा पीवीची पैनल राउंड करके लगाएंगे आपको भी पैनल लगाते टाइम ऐसे पिलर्स बीच में मिलते होंगे तो आज आपको कुछ नया सीखने के मिल दिखाए लेगए कैसे आप राउंड करके पैनल का लगा सकते हैं और किसी टैप का बिडिंग का यूज नहीं किया जाएगा बिडिंग का पैस आपका बचेगा और टाइम भी काफी जादा बचेगा यह देखते हैं कैसे पैनल को बीच में राउंड करके लगा सकते हैं बीच दोपको बीच लगा सकते हैं झाल झाल दोस्तों ही फाइनली पूरे वाल पर हमारा पीबीसी पैनल लग चुका है अगर इसके कॉस्ट की बात करें तो 35 रुपे स्कॉार फिट से पीबीसी पैनल का प्राइज स्टार्ट हो जाता है अगर आप नार्मल क्वाल्टी का पीबीसी पैनल लग वाते हैं तो 35 रुपे स्कॉार फिट बिट इंस्टॉलेशन लगाया जाता है अगर आप सूपर हाइबी मैटेरियल लग वाते हैं तो 35 रुपे स्कॉार फिट लगाया जाता है एक paint के दाम में आप PVC पैनल लगवा सकते हैं इसका look काफे अदर luxury और काफी कमदामी भी हो जाता है अब यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे एक proper तरीके का पूरा installation आपको दिखा दिये हैं इसके बाद आप यहाँ पर rounding देख सकते हैं complete होने के बाद किस प्रकार से लग रहा है कहीं ही bidding का यूज़ नहीं किया गया है जाने के लिए हमें दो type की bidding का यूज़ करना होता है एक L bidding होता है और एक U bidding होता है यहांए हमारा नीचे को साइड लगता है और साय्ट साइड में लगता है इसके बाद दोस्तों जो यहां पर कुछ इस प्रकार से लगा गया है बहुत ही beλ Siing के साफ प्रोपर तरीके से पूरा installation किया गया है यह हमारा L वीडिंग है इसे आप किसी को मेरे लगा सकते हैं और अजयों बियार सब्सक्टर प्रभ भी खिर्पश टो जलक गाम गयार और भी अन्यार प्रोल्स आर थे आ आल अजयों अजयों ब्री खाल